अनुच्छेद 370 हटने के दो साल बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का जम्मू कश्मीर दौरा कई मायनों में बेहद महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा से 10 किलोमीटर दूर जम्मू में रविवार को शाह की रैली से कई संदेश देने की तैयारी है। नए जम्मू कश्मीर की तस्वीर पेश करने के साथ अमित शाह देश दुनिया को 370 का सच भी बताएंगे। जम्मू कश्मीर के विकास और शांति में बाधा उत्पन्न करने के लिए पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद पर पड़ोसी मुल्क को कड़ा संदेश भी दिया जाएगा, कड़ा करारा प्रहार भी किया जाएगा। वहीं विशेष दर्जे की समाप्ति पर हो हल्ला मचा रहे विपक्षी दलों पर भी निशाना साधा जा सकता है। रैली के जरिए गृहमंत्री विकास ने नाता जोड़ते हुए युवाओं, महिलाओं, शरणार्थियों पर बात की है और आज भी इस पर बात कर सकते हैं। किसानों, वाल्मीकि समाज समेत तमाम तबके को विश्वास दिलाने की कोशिश रहेगी कि मोदी सरकार सबका साथ सबका विकास के मूल मंत्र पर लगातार कायम है। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटने के बाद पहली बार जम्मू कश्मीर आए गृहमंत्री अमित शाह का पूरा जोर अनुच्छेद 370 हटाने के फायदे नुकसान की गणित लोगों को समझाने पर हो सकता है। कल पीड़ित परिवार से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे गृहमंत्री अमित शाह, वहां पर परिवार को ढांढस बधाया। साथ ही साथ जिस तरह से एक बार फिर से आतंकवाद जम्मू कश्मीर में पैर पसार रहा है, बीते कई दिनों से लगातार सुरक्षा बल कई आतंकियों को ढेर कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी आतंकी घुसपैठ कर रहे हैं। वहां के जो आम नागरिक हैं उन्हें टारगेट किया जा रहा है। ऐसे में टारगेट किलिंग लगातार बढ़ रही है और इसी वजह से दो साल बाद आखिरकार गृहमंत्री अमित शाह तीन दिवसीय जम्मू कश्मीर के दौरे पर पहुंचे हुए हैं और आज एक खास रैली हो सकती है। 370 हटाने के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं, ये सीधा संदेश जम्मू कश्मीर की आवाम को पहुंचाया जाएगा। और सिर्फ जम्मू कश्मीर की आवाम ही नहीं, पड़ोसी मुल्क जो लगातार आतंकवाद को बढ़ावा देता है उसको भी एक कड़ा संदेश दिया जाएगा।